Hello everyone, welcome to the class. This is me S vigyan, जहाँ नहीं छूटेगा आपको विज्ञान। फ्रेंड्स कैसे हो आप सब? बढ़िया हो, मस्त हो, झकास हो। आप लोग की पढ़ाई कैसी चल रही है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। फ्रेंड्स आज हम लोग मिले हैं class-11th की मैथ्स exercise-11.1 के क्वेश्चन नंबर 2 पर। क्वेश्चन नंबर हम 1 जो है पहले डिस्कस कर चुके हैं, अब क्वेश्चन नंबर 2 को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या बोला गया क्वेश्चन नंबर 2 में, in each of the following exercise find the equation of circle with, ये जो क्वेश्चन है इससे हमें सर्कल की इक्वेशन फाइंड करनी है। जो हमें ये चीज़, जो हमें ये क्वेश्चन दिया गया है ना, ये जो हमें दिया गया है, इससे हमें सर्कल की इक्वेशन फाइंड करनी है। तो हमें सर्कल की तो इक्वेशन फाइंड करनी है, ठीक है। उसके अंदर हमें centre point minus two comma three दिया और रेडियस हमें 4 दिया है। तो किस तरीके से बोला गया समझते हैं क्वेश्चन को। ये बोला गया है कि एक सर्कल है, ठीक है। किस तरीके से बोला गया देखो समझो, सर्कल है, इसका जो सेंटर पॉइंट है वो मेरे को माइनस टू कॉमा थ्री दिया है, ये बोला गया है। और जो सर्कल की रेडियस है ना वो 4 दी गई है। ये जो रेडियस है यहाँ से यहाँ तक की ये 4 दी गई है। तो इस चीज़ का यूज़ करते हुए हमें सर्कल की इक्वेशन फाइंड करनी है, ठीक है। इक्वेशन फाइंड करनी है जिसके अंदर हम जनरल इक्वेशन तो जानते ही हैं, उससे हम इक्वेशन फाइंड कर देंगे इजिली। तो जनरल इक्वेशन क्या होती है ये तो आप जानते ही हैं जनरल इक्वेशन। तो general equation of the circle, circle की जनरल इक्वेशन क्या होती है, x माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square equal to radius का स्क्वायर, यही तो होता है, ठीक है। तो इसके अंदर ये, ये, ये जो ये वाला ओ पॉइंट होता है, O point minus two comma three है, तो एच कॉमा के पॉइंट्स होते हैं मेरे, तो एच की वैल्यू माइनस टू हो गई और के की वैल्यू 3 हो गई। तो बस यही पुट करना है हम लोग को इसलिए, ठीक है। अब देखो एक्स इस मतलब यहाँ पे जो एच है यहाँ पे मेरे को ये वैल्यू पुट करनी है और के की जा के की पुट करनी है, ठीक है। तो x माइनस एच की वैल्यू माइनस टू है तो प्लस का 2 हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, ठीक है। एंड y है यहाँ पे एंड माइनस यहाँ पर है तो माइनस यहाँ पे नहीं है तो यहाँ पे 3 का होल स्क्वायर आ जाएगा। रेडियस मेरे पास 4 दिया है तो 4 का स्क्वायर आ जाएगा, क्लियर है। तो यहाँ पे a प्लस बी का होल स्क्वायर फॉर्मूला लग रहा है तो क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस 2 का स्क्वायर मतलब y का square plus two A B यानी two x and comma two आ जाएगा, प्लस यहाँ पे a माइनस बी का होल स्क्वायर तो a का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A and B, clear है। एंड फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर का स्क्वायर हो गया, क्लियर है ये बात, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे क्या कहा गया है, एक्स स्क्वायर प्लस फोर, ठीक है, तो एक्स स्क्वायर यहाँ आ जाएगा प्लस फोर आ जाएगा यहाँ, और यहाँ पे टू टू जा फोर एक्स यहाँ आ जाएगा एंड प्लस वाई का square as it is plus three three जा नाइन आ जाएगा माइनस थ्री टू जा six y equal to sixteen, clear है, ठीक है। अब देखिए एक्स स्क्वायर ये है, फोर और नाइन हो जाएंगे मेरे पास थर्टीन, तो यहाँ पे प्लस का फोर एक्स मैं इधर ले आता हूँ और ये प्लस का वाई स्क्वायर और ये माइनस का सिक्स वाई प्लस का नाइन और फोर थर्टीन हो जाएंगे, इक्वल टू सिक्सटीन हो जाएगा। अब ये इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो X square plus four x plus Y square minus six Y equal to three हो जाएगा, यही हो जाएगा। अब थ्री को इधर ले आओ, या आप यहाँ पे भी आंसर छोड़ सकते हो और एक स्टेप और करना चाहो तो कर सकते हो। क्या ये X square plus four x plus Y square minus six Y and minus three इधर आएगा तो माइनस का थ्री इक्वल टू जीरो, ये भी आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। This is the answer. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, और अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करिएगा और अपने दोस्तों तक वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। जब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद, जय भारत।